आप किसी दुकानदार या किसी फ्रेंड को जब PTM से पैसे भेशते हो आपका पैसे कर जाता है पैसे जो है उनको मिलता नहीं है आपका पैसे जो है अकाउंट से कर जाने के बाद पेंडिंग दिखा रहा है तो उन पैसे को अपने वापस अपने अकाउंट में कैसे लेना है बहुत ही simple trick बताऊंगा सबी लोगों के लिए तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो चलाओ तो लाइक कीजिए सबसे पहले आपको PTM open करना है उसको update करके रखना है ठीक है मैं update करके रखा हूँ और जो दिखा है इसमें details लिखा है कि तीन दिन के पाद पैसे जो है अपने आप मिल जाएगी money don't worry money save लिखा है इस तरह से लिखा है लेकिन मुझे तुरंट चाहिए मतलब 24 घंटे का अंदर मुझे कैसे लेना है ठीक है आपको तीन दिन तो वेट नहीं कर सकते 5000 यह 10,000 आपका जो बड़ा उमांड होगा उसको कैसे लेना है बहुत सिंपल तरीका है आपको देखें आपका पेटीम है उसको update करके रखना है उसी पेटीम आजाना है कहां पर अबने पेंटिंग लिखाया को क्लिक करना है इस तरह से रांजींग से पेंटिंग लिखाया है आपको आपको येल्प ने कलिक करना है ठीक है यहां से आएगा इस तरह से दो तिन घंडे का अंदर बिजनेस डे का अंदर आपको पैसे वापस मिल सकता है जिसको भेजने वाले हो तो रिशीप – NOT receive money उसमें आपको क्लिक करना है आप पैसे जिसको भेजने वाले हो तो उसको पैसे मिला नहीं है ठीक उसमें जैसे क्लिक करेंगे इस तरह से लिखेगा पेमेट जो है आपका confirmation हो चुका है दो या तिन दिन का अदर जो भी है प्रब्लम सोलो जाएगा ठीक है इतना लिखेगा इतना लिखने बाद आप दूसरे दिन जब आपका अच्छा मॉलिंग करते हो तो साम तक हो जात पैसे अपने काटा था मतलब जिस बैंक से अपने भेजना चाहरा है तो उसी बैंक को वापस मिल जाएगी जब फेल लिख रहा है जब सक्सेस लेगेगा तो जो पैसे जिसको भेजने बाले तो उसको पैसे मिल चुकी है आप फोन करके वापस पैसे ले सक्ते हो याप जिस इसी तरह से आप करते हो तो 24 hours के अंदर आपका पैसे वापस मिल जाएगा जो भी पेंडिंग पैसे होगा ठीक है आपको इसी तरह से पेटियम से जो भी पेंडिंग पैसा है आपको सबसे पहले help में support मजाना है वहाँ पे कुछ commit लिखना है कमिट लिखने वाद अप्टोमेटिक जो फेल्ड हो जाएगा वापस पैसे refund अपने पैक अकॉड मिल जाएगा जब सक्सेस्बल हो जाता है तो वापस जिसको भेजने बाले तो वापस चला जाएगा तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लागा होगा लाइक कीजिए